जै मातादी मित्रो स्वागते आप सभी का हमारे योट्यूब चेनल में तो कन्या रासी वालो मित्रो आने वाले 24 घंटों में याने की दिनांक 20 अगस्त 2023 का दिन केसा रही का आप लोगों के लिए मित्रो बहुत खास वीडियो होने वाली है एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनियेगा बड़े ही ध्यान से समझियेगा कि इन 24 घंटों में मित्रो जीवन में कौन-कौन से परिवर्तन होंगे तो आईए सबसे पहले अगर हम नजर डालते हैं मित्रो पंचांग पर तो आप सभी को बता देते हैं कि मित्रो 20 अगस्त को रवीवार का वार है साथ में स्रावन मास के सुखल पक्स की चतुर तिती है और मित्रो हस्त नक्सत्र का निर्मान हो रहा है वहीं साध्य नाम की योग भी बन रहा है जो की बड़ा ही सूब योग है मित्रो और अगर सुर्र की स्तती देखें तो सुर्र तो व्रसब रासी में ही विराजमान रहेगा लेकिन चंद्रमा की स्तती कन्या रासी में ही रहेगी मित्रो याने की आपकी रासी में होने से ही अब अंत्रिक्स में उपस्थित समस्त ग्रहों की चाल का एवं नक्सक्त्रों की चाल का कन्या रासी पर क्या प्रभाव पड़ेगा कौन से सूब समाचार आपको सुनने को मिलेंगे कौन से असूब समाचारों की प्राफिय आपको होगी क्या साउधानिया आपको बरतना पड़ेगी और किन चुनोतियों का सामना आपको करना पड़ेगा समस्त बाते समस्त ग्रह गोचर की चाल के आधार पर हम आपको बताएंगे मित्रो आईए सब से पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में साथ बार ओम सुर्य देवाई नमह अवश्य ही लिख दीजिएगा मित्रो मित्रो इस वीडियो को सुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखने की सला हम आपको इसलिए दे रहे हैं क्योंकि वीडियो के अंत में हम आपके लिए पहुँदी चमत्दारी उपाएं एवं सिद्ध मंत्र लेकर आएं हैं जो आपके जीवन का कल्यान करने के लिए कारगार सिद्ध होंगे तो आईए मित्रो आपका वक्त बहुत किम्ती है और आपके इसी किम्ती वक्त को गवाई बिना बात करते हैं मित्रो गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार की तो मित्रो हमारे गुरुजी कहते हैं कि परमात्मा कभी किसी का भाग्य नहीं लिखता है मित्रो हमारा भाग्य हम स्वयम लिखते हैं जीवन के हर कदम पर हमारी सोच, हमारा वहवार और हमारे कर्म ही मित्रों हमारा भाग लिखते हैं इस जीवन में मित्रों परमात्मा सब कुछ स्वयम नहीं देते हैं कुछी चीजें हमें मित्रों छीननी पड़ती है मांगनी पड़ती है स्वयम को थोड़ा जिद्धी बनाना पड़ता है क्योंकि जो इनसान अपने जीवन में जिद्धी होता है वह इनसान मित्रो अपने जीवन में बहुत कुछ पा लेता है आईए मित्रो इस ग्यान को अपने जीवन में अमल करते हुए आगे बढ़ते हैं 24 गंटों के मेहेत प्रसमय अंतराल की तरफ मित्रो आपको बता देते हैं कि कोई ऐसे काम में आप हाट डालने का प्रियास करेंगे जिस काम में आपको अच्छा लाब मिलेगा लेकिन बता देते हैं कि लालच इनसान को हमेशा डुबो देती है इसलिए लालच में आकर बिना सोचे समझे कहीं भी हाट ना डाले ना तो पेशा निवेस करें और ना ही पेशा निकानने की सोचें मित्रो समाज में सामाजिक मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी लेकिन किसी भी काम को कठिन मान कर ना छोड़ी मित्रो थोड़ी सी मेहनत आपको बहतरिन सफलता देने वाली है मित्रो अपने जीवन में हमेशा एक बाद ध्यान रखना की काम कोई भी हो छोटा नहीं होता है कि ये काम आगे कुछ नहीं लाब देंगे तो मित्रो आपने बहुत बड़ी गलती की थी इस बार यह गलती मत करना कुछ नई बातों कुछ सिखने की भी आप में रूची रहेगी मित्रो और बता देते हैं कि मेहनत चाहे छोटी हो या बड़ी हो सफलता जरूर देती है क्यों तो आपको मित्रो फल मिलेगा ही मिलेगा मामा पक्स के साथ किसी बात को लेकर वाद विवाद की इस्तती बन सकती है और संभंदो को बनाए रखने में आपका प्रियास भी जरूडी है मित्रो संभंदो को बना कर रखना है Personal Life से सμबंदित किसी भी प्रकार का रिस्क लेने से परहेच करे मित्रो अगर आपके मन में कुछ नकरात्मक विचार ऊठेंग रहे हैं तो उन विचारों को दबाने का प्रियास करे मित्रो क्योंकि नकरात्मक विचार की वज़े से आप अपने जीवन में कुछ थीक से नहीं सोच पाते हैं आपकी यही गलती है आप हर बार नकरात्मक्ता के साथ जीवन आगे बढ़ाते हैं और वही नकरात्मक्ता फिर आपको दुख देती है तो इस बार सकरात्मक्ता को मित्रो अपनाए और नकरात्मक बातों पर काबू पाने का प्रियास करें बिजनस में पाइडे के नए सोर्स आपको मिलेंगे मित्रो बिजनस करने वाले लोग अपने काबिलियत को पहचान कर किसी बड़े प्रोजेक्ट में निवेश करने की कोसिस करें बता देते हैं कि जो जातक बिजनस करते हैं इस वक्त अपने जीवन को सुधारने पर ध्यान दे बिजनस में आपको बहत्रिन डिल हाथ लगेगी और इस डिल को हाथ से नहीं जाने जना है अपने जनसंपर्क का दाइरा बढ़ाएं और जितना ज्यादा हो सके लोगों से मेल मुलाकात करें लोगों से मिले मित्रो और नोकरी में बदलाव संबंदित विचार है तो अच्छे ओफर आपको मिल सकते हैं कि आपके सामने कैसारे ओफर होंगे उन ओफर में से किसी एक कुछ चुन ना होगा जीवन में मित्रो बहुत विकल्ट मिल रहे हैं विवाहित जीवन सुखमाई रहेगा तफ़ा घर में सांती और उचित विवस्था भी बने रहेगी मित्रो आप सभी को बता देते हैं कि आपके जीवन में अपने आपको व्यस्त रखने की कोशिस करें क्योंकि खाली दिमाग जो होता है वह सेतान का घर होता है मित्रो परिवार में अचानक कोई दुरगटना घटने की संभाव ना बन रही है आपको अचानक भागदोड करने पड़ेगी अपनी सेहत का विशेज ध्यान रखे और माता पिता के साथ मित्रो थोलासत समय जरूर व्यतित करें और बता देते हैं कि काम की वज़े से ठकान और कमजोरी हावी रहेगी कुछ समय अपने मन मुताबिक कारू में व्यतित करके पूर्णा और जावान आप हो सकते हैं मित्रो अपनी जिन्दगी का कुछ एहम हिस्सा अपने लोगों के बीच बिताने का प्रियास करें मित्रो आप सभी को बता देते हैं कि इस वक्त आप जिन्जिन लोगों पर आख मोंद करके भरोसा कर रहे हैं मित्रो वही लोग आपको बड़ा सबक सिकाएंगे अच्चानक ही आपके साथ मित्रो बड़ा विश्वास घात होने वाला है वही ग्रहिष्ट दिदो बहुत बड़िया बनी होई है मित्रो लेकिन कुछ सावधानिया होगी अपनी उर्जा को सही दिसा में लगाएं तो निश्चित ही लाब भी मिलेगा और पेशा भी आएगा और मित्रो बाचित द्वारा मुद्धा जो भी है चाहे विवास से संबंदित हो प्यार से संबंदित हो या परिवार से संबंदित हो मित्रो उन मुद्धों को सुलज़या जा सकता है विद्यार्तियों की पढ़ाई व करियर संबंदिस समस्याव का समाधान बहुत ही जल्द होगा और खुश रहने के लिए सभी से सहीयोग और इसनहे की भावना रखनी होगी व्यारत के कार्यों में धन खर्च होने के योग रबलता से बने हुए हैं इसलिए मित्रों व्यारत के कार्यों में पढ़कर अपना समय निष्ट ना करे भूमी या वाहन को लेकर भी कोई बड़ा करजा लेना पढ़ सकता है इसलिए अपने आरतिक इस्तिति को जरूर ध्यान में रखे कार इस्थल पर सह कर्मियों और स्टाफ का उचित सहयोग रहेगा तका कार प्रणाली में भी और अधिक बहतर मदद मिलेगी लेकिन पार्टनर्जिप में किसी पर भी मित्रो आँख मूंद कर भरोसा करना नुक्सान दायक रह सकता है जब तक आप अपने पार्टनर की यानि की आपके साथ कार करने वाले व्यक्टी की नियत को नहीं जान लेते हैं तब तक कार ना करें अपनी ओफिशिल फाइलों को किसी भी व्यक्टी के हाथ में बिल्कुल भी ना दे क्योंकि यदि गलत व्यक्टी के हाथ फाइल लग गई तो दिक्कते पेदा हो सकती है पति-पत्ने के बीच के संबंद मदोर रहेंगे और घर के किसी सदस्य के विवाह को लेकर बात बन सकती है सिरदर्द या बुखार की समस्यां आपको रह सकती है तो इन सब से बचने के लिए ज़्यादा गरिष्ट वद तला भुला भोजन खाने से परहेज करें मित्रों एक बात को अपने दिमाग में उताल दें कि जो अनुभव आपको मिले है उन अनुभवों को ध्यान में रखकर ही आगे बढ़ना होगा अभी तक मिले अनुभव से तकलिफे बढ़ सकती है फिर से इसी तकलिफ ना हो इस बात का ध्यान रखते हुए काम करें आप खुद को सिमित विच्यारों में बांध कर रखें इस कारण दिक्त हो रही है मित्रो और बता देते हैं कि नए काम के लिए खुद को धिरे-धिरे तयार करने की कोशिज करें और पूरानी सीख का इस्तमाल करते हुए गलतियों को टानने की कोशिज करें खुद को बहतर बनाने के लिए वरिष्ट लोगों का मार्ग दर्शन ले यानि कि आप से जो बड़े हैं उन लोगों का मार्ग दर्शन ले मित्रों आपके किसी भी खास निर्णई में दोस्तों और परिवार वालों की पूरी मदद रहेगी धार्मिक तथा आध्यात्मिक कार्यों के प्रती बढ़ रही आपकी आस्था भी आपके ड्रश्टी कोण में आस्चर रिजनक सकरात्मक परिवरतन लाएगी और बच्चों का पढ़ाई के प्रती तनमयता देखकर सुकुन रहेगा किसी भी गतिविदी में चाहे सकरात्मक हो या नकरात्मक हो सरकारी नियोमों का उल्लगन ना करें वरना आप मित्रों मुसीबत में फस जाएंगी ध्यान रखिए आप जिस यक्ती पर भरोसा करते हैं वही आपको दुख देगा दोका भी दे सकता है नुकसान भी पहुचा सकता है मित्रों आपकी सबसे बड़ी भूली यही है कि आप हर किसी पर आँख मोंद करके भरोसा कर लेते हैं बेहतर होगा कि एक निश्चित दूरी बना कर रखें सेयर सकता आदी जैसे जोखिम कार्यों में मित्रों आपको साउधान रहना होगा बिजनस में अगर नया काम सुरू करने की योजनाई बंद रही है तो उन पर काम सुरू करने के लिए समय अच्छा है हार्ड वेयर के कारूबारियों के लिए समय बहुत ही फाइडे मंद है और नोकरी पिसा लोगों के काम में गलती की वज़े से अधिकारी नाराज हो सकते हैं मित्रो जो गलती की है उन गलतीयों को सुधारने का प्रियास आपको करना चाहिए वहीं मित्रो आपसी संबंदों में रखें प्रेम संबंदों के मामदे में भी कुछ दिक्पते रहेगी घर के किसी सरश्य के स्वास्तों को लेकर चिंता रहेगी तो तुरंत ही डाक्तर से सलाले साथ ही खुद भी व्यायाम पर अवश्य ध्यान दे मित्रो योगा और व्यायाम को अपने जीवन से लेगा एक अभिन हिस्सा बना ले विचारों में बार-बार बदलाओ आने से चंचलता बढ़ेगी और किसी काम को पूरा करने के लिए यह समय कठेंद रहेगा लोगों की आलोचनाओं की वज़े से खुद को सही साबित करने की जीद रहेगी इस कारण नई गलतिया हो सकती है केवल अपने काम पर ध्यान देने की कोशिस करें तो वक्त के अनुसार लोगों को आपके पक्स समझ आएगा काम की जगर अचानक से बड़े बदलाओ हो सकते हैं इस कारण अभी तक बनाए गई योजना में बदलाओ हो सकता है और रिलेसंसिप से जुड़ी बारिक बातों पर ध्यान दे ACDD और गेस की तकलिफ मित्रों आपको हो सकती है वहीं इस वक्त बता देते हैं कि आपकी कोई मनुकाम ना पूरी होने से प्रसंदता रहेगी जीवन में संतान पक्स की योर से जो चिंता बनी हुई थी उसका भी समाधान मिल सकता है और आर्थिक योजनाओं को फलीभूत करने का उचिस समय है रुपे पेसे के लेंदेन संभंधित गतिवेडिया होगी और पड़ोशियों के मामले में लापरवाही बिलकुल भी ना करें बिलकुल भी ना बरतें कोई नजड़ी की व्यक्ति ही आपके खिलाब अफ़वा फेला सकता है तो बेहतर होगा कि अपने गतिवीडियों को किसी के समक्स जाहिर भी ना करें फिजल खर्चे पर कड़ाई से रोक लगानी होगी तथा अपने इंकम के बारे में ज़्यादा धियान देना होगा मार्केट में आपकी योग्यता और महनस से आपको उपलब दिया हासिल होगी हाला कि इनके परिणाम आपको धिमी गति से ही मिलेंगे इस समय अपना फूरा फोकस रोकी हुई पेमेंट को वापस लेने में लगाएं और ओफिस में किसी भी सहय योगी के साथ वाद विवाद में बिलकुल ना पड़े विवसाइक अथवा ओफिसियल यात्रा का भी प्लान बन सकता है साथ ही मित्रो विवाही संबंदों में आपसी सामन जश्य मदूरता पूर्ण रहेगा तथा परिवार के साथ खुशनुवा समय भी व्यतित होगा वियर्थ के प्रेम संबंदों में भी आपको अपना समय बरबाद नहीं करना है साथ ही मित्रो आईए अब हम आपको बताते हैं कुछ चमतकारी एवं सिध्ध उपाई जो आपकी जीवन का कल्यान करने के लिए कारगार सिध्ध होंगे मित्रो बड़े ही ध्यान से सुनियेगा एशा उपाई आपको बार-बार बिल्कुल भी नहीं सुनने को मिलेंगे हाथ में दन नहीं रुकता है तो अभी कर ले यह छोटा सा उपाई मित्रो रविबार के दिन गी का दिपक जलना सल्दाई होता है इस दिन घर के बाहारी दरवाजे के दोनों तरफ देशी गी का दिपक जलना चाहिए माना जाता है कि परिवार को गी का दिपक जलने से सुर्य देव के साथ साथ मालक्स में भी प्रसंद होती है और घर आगमन भी होता है वही मित्रो एक और छोटा सा उपाई और है जिनने जान लेना आपके लिए बहुत ही जरूरी होगा मित्रो आपको क्या करना है सावन का उपाई है मित्रो भुले नाथ को प्रसंद करने के लिए पूरे आठ सावन सो मार बिनेंगे यदि कोई व्यक्ति तनाव और आर्थिक परिशानियों से जूज रहा है तो सावन के मित्रो पहले दिन यानि की मंगलवार को 21 बिल पत्र के उपर चंदन से ओम नमस सिवाई लिखकर मंदिर में जाकर भगवान सिव को अर्पित करें इससे घर में सुक सांती समरध्य का वास होता है तो आईए मित्रो इस उपाय को जानने के बाद वीडियो की समाप्ती यहीं पर करते हैं देनिक रासी पलिवम रोजहना ग्यान वर्धक वीडियो की प्राप्ती के लिए आप सभी हमारे चैनल को सस्क्राइब करके